क्या आप जानते हैं कि आपके स्कैल्प पर वो जो परत डिपॉजिट हो जाती है, जो कि डैंड्रफ हो सकता है, ड्राइनेस हो सकती है, खुश्की हो सकती है, किसी भी प्रकार का माइक्रोबियल अटैक हो सकता है। अगर आप इसे समय रहते फिक्स नहीं करते हैं तो ये पपड़ी आपकी नीचे की सतह को सफोकेट कर देती है, आपके हेयर follicles धीरे धीरे डैमेज हो जाते हैं और आपको गंजापन आने लगता है। वो जो डेंसर आपके बाल थे, हाथ लगाते ही स्कैल्प को विजिबल कर देते हैं। तो बिलीव मी, आपको अपने स्कैल्प को क्लीन करने की आवश्यकता है। पर डर्मेटोलॉजिस्ट तो बहुत ही लंबे लंबे you know bill दे देते हैं आपको ऐसे प्रोसीजर्स करने के लिए। Then who said dermatologist के पास जाना है? आप अपने घर पर अपने स्कैल्प को बिल्कुल क्लीन कर सकते हैं, प्रोवाइडेड आज के वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें, जैसा बताया जा रहा है एग्जैक्टली वैसे ही एग्जीक्यूट करें एंड I promise you आपका स्कैल्प कंप्लीटली क्लीन हो जाएगा। आप जो भी रेमेडी करेंगे वो आपके जड़ों तक जाएगी और आपको गजब के रिजल्ट्स देगी। रेडी एवरीबॉडी? आज आप विटनेस करने वाले हैं preity prerna के चैनल का एक और magic. Let's see what needs to be done. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ मेरा परिवार खुश है, स्वस्थ है, अपना ख्याल रख रहा है और काफी पॉजिटिव है। अगर आपका चैनल पर पहली बार आना हो रहा है तो बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है प्रेरणा, इस चैनल का नाम है preity prerna और मैं यहाँ पर हफ्ते में तीन दिन बेहतरीन DIY रेमेडीज लेकर आती हूँ जिन्हें यूज करके मेरा परिवार बहुत खुश है। तो आप भी मेरे परिवार का हिस्सा अवश्य बनिए। नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए, बगल में बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि सबसेक्वेंट मेरी जितनी भी वीडियोस आने वाली हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और मेरे पूरे परिवार की तरह आप भी टाइमली मुझसे जुड़ सकें। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आई हूं एक बेहतरीन रेमेडी जो कि आपको मदद करेगी आपके स्कैल्प को क्लीन करने के लिए। मुझे इतने सारे रिक्वेस्ट आ रहे हैं कि हमें डैंड्रफ हो रहा है, हर रेमेडी से डैंड्रफ क्योर नहीं हुआ है, हमें बहुत परेशानी हो रही है, इचिंग हो रही है स्कैल्प में, और स्कैल्प से रिलेटेड जितनी भी आपकी सिवियर परेशानी क्यों ना हो, I would request my entire family कि आप इस रेमेडी को डेफिनेटली ट्राई कीजिए। अगर आपके स्कैल्प पर कोई परेशानी नहीं है तो भी आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। रीजन बीइंग, ये आपके स्कैल्प को एक रेजुविनेशन प्रोवाइड करता है। देखिए, हमारे पूरे शरीर में छोटे-छोटे से रोम छिद्र होते हैं जिनके थ्रू हम ब्रीथ करते हैं। जी हाँ, सिर्फ नाक से नहीं, आप स्किन से भी ब्रीथ करते हैं। इन रोम छिद्रों का खुला रहना और साफ रहना बहुत आवश्यक है। हालांकि हम कोशिश करते हैं कि हमारे चेहरे के रोम छिद्र ना खुले दिखें, वो जितने बंद रहें उतनी चिकनी स्किन लगेगी, लेकिन ये कोशिश हम अपने स्कैल्प के साथ नहीं कर सकते क्योंकि धीरे-धीरे गंजापन आ जाएगा। जी हाँ, वो जो टकली टाट होती है ना, वो इसीलिए टक-, चमकती है क्योंकि उनके रोम छिद्र कंप्लीटली बंद हो जाते हैं। चाहते हो बंद करना? नहीं ना? तो आपको चाहिए कि आपके रोम छिद्र ब्रीथ करते रहें। अब ब्रीथ कैसे करें? डैंड्रफ हो रखा है, डैंड्रफ तो you know उन रोम छिद्रों को बंद कर रहा है।
आप ठीक से शैम्पू नहीं करते, डिपॉजिशन रह जाता है, रेमेडी करी थोड़ा थोड़ा डिपॉजिशन रह गया, तो कुछ ना कुछ करके आप अपने रोम छिद्रों को बंद कर ही देते हैं। तो क्या करना चाहिए, इसको क्लीन करना चाहिए बहुत अच्छे से। अगर आप क्लीन करेंगे तो आपके जो रोम छिद्र हैं स्कैल्प के, वो ब्रीथ करते रहेंगे और आपके हेयर follicles अच्छे से ग्रो करते रहेंगे। सिंपल। तो आपके स्कैल्प को क्लीन करने के लिए सबसे पहली चीज जो आपको चाहिए वो है एक बड़ा चम्मच बेसन। मैंने यहाँ पर दो चम्मच लिया है क्योंकि दो लोगों के लिए प्रिपेयर हुआ था। तो आप अगर अपने लिए कर रहे हैं सिर्फ तो एक ही चम्मच बेसन का इस्तेमाल कीजिए। बेसन के बारे में आप ये वाली वीडियो चेकआउट कर सकते हैं, हालांकि ये स्किन के ऊपर है, लेकिन यहाँ पर मैंने बेसन का बखान किया है कि वो आपके लिए कितना मैजिकल है और क्या-क्या मैजिकल चीजें कर सकता है। बेसन इज अ सुपर फूड, आप सभी जानते हैं, ग्लूटेन फ्री होता है, अमेजिंग इन टेस्ट, और ये क्लेंजिंग प्रॉपर्टीज रखता है अगर टॉपिकली अप्लाई किया जाए तो। बेसन से बेहतर क्लेंजिंग एजेंट कोई है तो आप नीचे लिखकर बताओ कि भैया वो तो बेसन से बेहतर है, हो ही नहीं सकता। जब एक नवजात बच्चा पैदा होता है ना, तो सबसे सेफेस्ट ऑप्शन उसको नहलाने के लिए बेसन होता है। जब हमारे बड़े बुजुर्गों को कोई परेशानी होती है और वो नहाना चाहते हैं तो बेसन का इस्तेमाल किया जाता है। अब आप समझ सकते हैं कि ये कितना सेफ है, सेंसिटिव स्किन वाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं और कोई परेशानी आपको नहीं होगी। नंबर टू, आपको चाहिए कॉफी। देखिए वो जो कॉफी के मिक्सेस आते हैं जिसमें दूध भी होता है, शक्कर भी होता है, वो आपको इस्तेमाल नहीं करना है। नॉर्मल कॉफी जो कि आप पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं उसका आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है। जितना आप बेसन लेंगे उतना ही आपको कॉफी लेना है, क्योंकि यहाँ दो लोगों के लिए हो रहा है तो मैंने यहाँ पर दो दो चम्मच लिए हैं। आप अपने लिए कर रहे हैं तो एक एक चम्मच लीजिए। अगर आपका स्कैल्प महा ऑयली है या फिर आपने ऑयल ऑलरेडी लगा रखा है, दोनों में से जो भी कंडीशन है, तो आप इक्वल अमाउंट में मुल्तानी मिट्टी का भी इंफ्यूजन यहाँ पर करेंगे। आप सभी जानते हैं मुल्तानी मिट्टी इज जस्ट वाओ। मुल्तानी मिट्टी is a cleanser. Oily skin वालों के लिए तो वरदान है, चिकनी होती है, जल्दी से धुल जाती है, ज्यादा परेशानी नहीं होती है। यहाँ पर जो कॉफी का इस्तेमाल हुआ है वो डीएचटी ब्लॉकर है, हेयर लॉस को रोकता है और आपको hair growth भी प्रोवाइड करता है। आपके हेयर follicles को बोलता है उठो रे, चलो जल्दी जल्दी बढ़ना है। कैफीन जो होता है कॉफी का, आप पढ़ सकते हैं इसके बारे में, डीएचटी ब्लॉकर्स क्या होते हैं, कैफीन क्या करता है आपके हेयर follicles के लिए, और हैरान हो जाएंगे आप। फिर वापस आ जाना यहाँ सुनने के लिए कि मैं आगे क्या बोल रही हूँ कि ये तीनों ही इंग्रेडिएंट्स आपके बालों के लिए कमाल कर सकते हैं। मैंने मुल्तानी मिट्टी का यहाँ पर इन्फ्यूजन इसलिए नहीं किया है क्योंकि मेरे स्कैल्प में अभी ऑयल नहीं आया था, इसलिए मैंने नहीं लिया। हालांकि मेरा स्कैल्प भी ऑयली है और दो चार दिन में ऑयल आ जाता है, लेकिन फिलहाल नहीं था तो मैंने नहीं डाला। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ अपने स्कैल्प की सुनिए। समझ में आया? सिर्फ इंस्ट्रक्शन मिला कि ऐसे ऐसे करना है, नहीं। Listen to your skin, listen to your scalp and then do the things for yourself. इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और टन टन रेडी हो चुका है आपका बेहतरीन स्कैल्प स्क्रबर।
बस, जी हाँ, बस सिंपल चीजें बहुत पावरफुल होती हैं। आप लोग चाहते हैं कि पता नहीं अगड़म शगड़म इतनी सी चीज बताने के लिए आपने इतना लंबा मैसेज बना दिया, ये वो। पढ़िए, इनके बारे में पढ़ना अत्यंत आवश्यक है। और जिसने इस्तेमाल किया है, जिसको मालूम है और वो चाहता है कि आप भी उतने ही श्रद्धा के साथ, उतने ही इंटेंसिटी के साथ इसको इस्तेमाल करें, इसीलिए मैं इतना बोलती हूँ। तो प्लीज इसको ट्राई कीजिए। जब ये मिक्स हो जाए, अब आपको बहुत ध्यान से सुनना है कि इसका एप्लीकेशन कैसे करना है, वरना चिढ़ जाओगे और फिर बोलोगे कि क्या बताया, ये ऐसा थोड़ी होता है, ये है वो है। तो ध्यान से सुनिए, right. For the application step number one, बालों को सुलझाना। ये कोई स्टेप है? बिल्कुल स्टेप है। बिना इसके करके देख लो और फिर आके मुझे बताना। बताओगे नहीं बल्कि फिर आएंगे वो वाले कमेंट्स। इसीलिए आपको बोल रही हूँ, बालों को सुलझाना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि यहां पर हम स्कैल्प क्लीन करने वाले हैं। You are going to be amazed कि आपका स्कैल्प इतना क्लीन होने वाला है। तो प्लीज ये सारे स्टेप्स कर लीजिए, पार्टीशन कीजिए और अच्छे से अपने बालों को सुलझा लीजिए। पहले ब्रॉडर कोम से कीजिए, फिर नैरो वाली कोम से भी कीजिए, क्योंकि बिल्कुल सुलझे हुए होने चाहिए। डन। स्टेप नंबर टू, आप अपने बालों के लिए जैसे कंफर्टेबल हैं, आप चाहें तो पार्टीशन करके and then you can do it. क्योंकि मैं पर्सनली फील करती हूँ कि मैं यहां से एप्लीकेशन शुरू करती हूँ तो मैं इस वाले क्राउन पोर्शन को पहले सॉल्व करती हूँ, फिर पीछे वाले एरिया को करती हूँ। तो आप जैसे कंफर्टेबल हैं आप कीजिए, कोई परेशानी नहीं है। बालों को अच्छे से सुलझा लेने के बाद आप पार्टीशन कीजिए और जो आपकी मांग बनी है, पार्टीशन है, उस पर आपको या तो गुलाब जल, देखिए गुलाब जल उनके लिए फेवरेबल है जहां पर हार्ड वाटर आता है। अगर आपके यहाँ अच्छा वाटर आता है, साफ सुथरा स्वच्छ सॉफ्ट वाटर आता है, तो आप पानी का इस्तेमाल कीजिए, इतना गुलाब जल मत वेस्ट कीजिए। लेकिन जहां हार्ड वाटर आता है, हार्ड वाटर की वजह से ही स्केल्स जमा हो जाते हैं, तो उनको क्लीन करने के लिए फिर से आप हार्ड वाटर स्प्रे कर रहे हो तो वो नहीं आपको रिजल्ट देगा। इससे बेहतर है कि आप गुलाब जल का इस्तेमाल कर लें। तो गुलाब जल स्प्रे करने के बाद ये जो मिक्सचर आपने प्रिपेयर किया है, बेस्ट होगा अगर आपके पास पाउडर है ना, पाउडर की डब्बी, तो उससे आप ऐसे स्प्रिंकल कर सकते हैं, that will be easier for you. मेरे पास नहीं थी तो मैंने हाथ से ही अपनी मांग भरी, मतलब मजाक कर रही हूँ कि मैंने उसको <laughs> अपने पार्टीशन में फिल किया। क्योंकि ये सूखा पाउडर है, स्क्रब नहीं होगा, इसके ऊपर आप गुलाब जल स्प्रे करेंगे तो ये हल्का गीला हो जाएगा और फिर आपको इसको धीरे धीरे अपने you know roots scalp पर एक्चुअली प्रेस करना है और बहुत जेंटली स्क्रब करना है। Now to all the beautiful girls out there, अगर आपके नेल्स लंबे हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि you know जोर से मत करना। मैं कर रही हूँ ऑब्वियसली नेल्स का इस्तेमाल, लेकिन मैं बहुत जेंटली कर रही हूँ, बहुत जेंटल हैंड्स के साथ। It's like I am scraping off the dirt जो कि स्कैल्प पर जमा हो रखी होगी।
एम आई क्लियर? बहुत जोर से नहीं करना, फिर बाद में बोलोगे बाल टूट गए। बिल्कुल जेंटली करना है, बहुत ही जेंटल हैंड्स के साथ। और देखिए फोकस रखिए, स्कैल्प को मसाज कर रहे हैं, बालों को नहीं उलझा रहे हैं, जैसा कि बहुत सारे लोग करते हैं। इसीलिए पहले सुलझाया है बालों को कि वो मिक्स नहीं हो, तो अब ध्यान रखना कि you know ऐसे नहीं हो, जस्ट धीरे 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 आगे पीछे जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं वैसे कीजिए। अब ऐसे ही मैं पार्टीशन करती गई, इस गुलाब जल से हल्का गीला किया, पाउडर डाला और फिर दोबारा से गुलाब जल करके मैंने पूरे के पूरे front portion of my hair इसको मैंने अच्छे से स्क्रब किया। नाउ एक बार जहां जिस जगह को आपने स्क्रब कर दिया है उसके बाद मैं पार्टीशन, मेरे पास हेयर पिन था, जूड़ा पिन, जिससे मैं पार्टीशन कर रही थी। आप जैसे कंफर्टेबल हैं उससे कर सकते हैं, पेंसिल भी ले सकते हैं। और उसके बाद अच्छे से स्कैल्प को स्क्रब करके फिर मैंने अपने बैक पोर्शन को किया। ऐसी रेमेडीज में I really feel jealous of boys. कितना आसान है इन लोगों के लिए, हल्का सा बाल गीले करने हैं और अच्छे से जिसको जितना मर्जी चाहो अच्छे से लगा के स्क्रब कर सकते हैं and they can take a shower. हो गया, जय माता दी। लड़कियों के लिए थोड़ा सा परेशानी होती है जिनके लंबे बाल होते हैं, बट बिलीव मी अगर आप बहुत आराम से इत्मीनान से धीरे धीरे करके करेंगे और you know systematically करेंगे तो आपको भी ज़्यादा परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। हाँ, बालों को थोड़ा सा लेफ्ट राइट करने में हो सकती है, अदरवाइज कोई परेशानी आपको नहीं होगी। जब पूरा का पूरा स्कैल्प आप अच्छे से मसाज कर लें उसके बाद आप बालों को बांध दीजिए। आपको दो मिनट वेट करना है, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद आप अपसाइड डाउन अपने बालों को करके और अच्छे से वॉश कर लीजिए। देखिए यहाँ पर जो दो चीज़ों का आपने इस्तेमाल किया है दोनों ही आपके स्कैल्प के लिए कमाल के हैं। बेसन क्लीन कर रहा है, coffee is an excellent agent जो हेयर लॉस को भी रोक रहा है और hair growth को भी बढ़ा रहा है। और भी एक एडेड एडवांटेज बताऊं, कॉफी ग्रे हेयर को भी you know support करता है, आई मीन ग्रे हेयर को प्रिवेंट करने में सपोर्ट करता है। तो अगर आपके ग्रे हेयर थोड़े बहुत हैं भी तो coffee could be just you know magic. मैं जब इसका एप्लीकेशन कर रही थी जैसे हिना से हो जाता है हल्का हल्का डार्क, ऐसे मेरी स्किन यहाँ भी डार्क हो गई थी, बट ज़्यादा देर नहीं रहता है, अगर आप फ्रीक्वेंटली करें तो रिजल्ट देता है। ये दोनों ही चीज़ें एब्सोल्युटली वाटर सॉल्युबल हैं। सबसे बेस्ट चीज़, जैसे आप पानी में अपने सर को डालेंगे ना, ये कंप्लीटली पिघल जाएगा और पिघल कर बाहर आ जाएगा। Now you understand कैसे मैजिक कर रहा है। देखिए इसके छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स ने स्क्रब भी कर दिया स्कैल्प को बहुत ही जेंटली, अच्छे इफेक्ट्स भी दे दिए और जब पानी में डाला तो बहकर बाहर भी आ गए। अब बताओ इससे बढ़िया क्या होगा। जब ये अच्छे से वॉश ऑफ होकर निकल जाए, शैम्पू करना है। मैं इतनी बार इनडायरेक्टली बोल देती हूँ कि लोगों को फिर डाउट रहता है, फिर वो लिखते रहते हैं। शैम्पू करना है। देखिए वैसे तो मैं बस बता रही हूँ, मैं नहीं बोल रही हूँ कि आप भी करो, बेसन शैम्पू ही है। बहुत सारे लोग जो नो पू मूवमेंट के पार्ट हैं वो शैम्पू का इस्तेमाल नहीं करते, वो बेसन से ही सर धोते हैं। तो कुछ लोगों के लिए बेसन ही शैम्पू होता है, but we are not comfortable, हम लोग तो भाई शैम्पू से ही सर धोते हैं। तो आप थोड़ा सा शैम्पू करिए ताकि ये सारे के सारे ग्रैन्यूल्स निकल जाएं। देखिए शैम्पू का इस्तेमाल यहाँ पर सिर्फ इन इंग्रेडिएंट्स को हटाने के लिए हो रहा है, क्योंकि बालों की और स्कैल्प की धुलाई और पुछाई तो अच्छे से इन इंग्रेडिएंट्स ने ही कर डाली है, तो शैम्पू हम इन इंग्रेडिएंट्स को हटाने के लिए कर रहे हैं, दैट्स ऑल। जब आप अच्छे से शैम्पू कर लेंगे तो आप बहुत खुश हो जाएंगे। मुझे जीरो अंडा हेयर फॉल हुआ, मैं पहले ही बता रही हूँ, मुझे शुरू में सॉर्ट करते हुए जितना हेयर फॉल हुआ हुआ, उसके बाद मैंने स्क्रबिंग भी करी, ब्लड सर्कुलेशन ऊपर बुलाया, उसके बावजूद मुझे जीरो हेयर फॉल हुआ जब मैंने कंघी करी। इसका मतलब मैंने बहुत अच्छे से अपना स्कैल्प को स्क्रब किया, इसके पूरे एडवांटेजेस लिए और कोई नेगेटिव इंपैक्ट अपने बालों को नहीं दिया। नाउ यू अंडरस्टैंड, सुलझाना आवश्यक है, तमीज से करना आवश्यक है, तभी हेयर फॉल नहीं होगा। जब आपके बाल अच्छे से सूख जाएंगे तो अपने स्कैल्प की पिक्चर लेना कदापि मत भूलिएगा। आप हैरान हो जाएंगे कि आपके स्कैल्प पर वो जो छोटे-छोटे से white white dot left right दिख रहे थे ना, इस प्रोसेस के बाद आपका स्कैल्प कंप्लीटली क्लीन लगेगा, as if you know you are modelling for some shampoo. आप इतने खुश हो जाएंगे क्योंकि स्कैल्प कंप्लीटली क्लीन हो जाएगा। अब जो रेमेडी आप लगाओगे, जो तेल आप लगाओगे, वो सीधा आपके रूट्स पर जाएगा और आपके बालों को वो रिजल्ट देने के लिए मजबूर कर देगा। कैसा लगा? है ना अच्छा? करके देखिए और भी अच्छा लगेगा। और फिर वापस आके जब आप अपने रिजल्ट्स हमें बताएंगे तब तो फिर क्या ही कहने, हम सभी खुश हो जाएंगे। मैं आशा करती हूँ आपको ये एप्लीकेशन समझ में आया है। You are going to definitely love it, करोगे तो, राइट? तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक करना है, भूलना नहीं है। अगर चैनल पर नए हैं तो आप देख चुके हैं क्या मैजिक यहाँ पर होता है। जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे परिवार का हिस्सा बन जाइए। अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई है और आपको लगता है कि ये किसी और को हेल्प कर सकती है तो शेयर कर डालिए। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए and have a happy weekend everybody. I love you all, take care. How's it? Nice?